Hello everyone, welcome to my channel Poonam Triguns kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Broccoli ki masaledar sabji की recipe. Broccoli को हम सैलेड और सूप के रूप में भी लेते हैं और इसकी सब्जी भी काफ़ी टेस्टी लगती है। और इसमें मैंने बिल्कुल सिंपल से मसाले डाले हैं और बहुत ही आसान तरीके से इस सब्जी को बनाया है। Broccoli में बहुत से न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। इसमें प्रोटीन, कैल्शियम, फाइबर के साथ साथ विटामिन्स भी होते हैं और इसमें विटामिन सी जो है बहुत ही अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जो कि हमारी बॉडी के लिए काफ़ी हेल्दी है। फ्रेंड्स, ये तो इसकी फ़ायदे की बातें हो गई हैं, तो चलिए जल्दी से इसकी मसालेदार सब्जी भी रेडी कर लेते हैं। फ्रेंड्स, video को शुरू से एंड तक देखिएगा और recipe अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे मैंने Broccoli ki sabji को आलू और मटर के साथ बनाया है। यहाँ पे Broccoli आलू को अच्छी तरह से धो के बड़े-बड़े पीसेस में कट कर लिया है, क्योंकि इसकी हम मसालेदार सब्जी बनाने जा रहे हैं। इस तरीके से देख सकते हैं आप। और यहाँ पे आलू के भी थोड़े बड़े पीसेस रखे हैं और थोड़ा सा ये मैंने hara matar लिया हुआ है। और इन सब्जियों को धोने के बाद इनमें से अच्छी तरीके से पानी निकाल लेना है। अब इसके बाद यहाँ पे मैंने प्याज लिया है, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च है। दो बड़े प्याज हैं, एक इंच अदरक का है, एक गांठ लहसुन की है, चार से पाँच हरी मिर्च है और ये दो बड़े टमाटर हैं। इन सारी चीज़ों का हमने पेस्ट तैयार करना है। इन सारी चीज़ों की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं अगर सब्जी थोड़ी ज़्यादा होगी तो। तो इन्हें हम पीस लेते हैं अच्छी तरीके से। अब इन सारी चीज़ों को एक साथ ग्राइंड करने के बाद बिल्कुल इसी तरीके का बारीक पेस्ट हमको चाहिए सब्जी बनाने के लिए। अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई गरम करके इसमें दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डाला है, जिसमें हम Broccoli को फ्राई करेंगे। पहले के एक से डेढ़ मिनट तक इसे हम हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। इसके बाद थोड़े से ये साइज़ में छोटे दिखने लगेंगे, तब इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक इसमें डालेंगे दो से तीन चुटकी जितना। यहाँ पे नमक डालने के बाद इसे मीडियम फ्लेम पे फिर एक मिनट तक फ्राई करना है, ताकि ये थोड़े से सॉफ्ट भी हो जाए। फुल कुक नहीं करना है इसको, हल्का सा सॉफ्ट ही करेंगे और इस तरीके का इसमें कलर आ जाए तब तक इसे फ्राई करेंगे। और यहाँ पे जो है Broccoli फ्राई हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि इसका शेप भी बिगड़ा नहीं है और ये हल्के कुक भी हो चुके हैं और अच्छा सा कलर भी इसमें आ गया है। अब इसे अलग से प्लेट में निकाल देंगे। देखिए ऐसा ही हमने फ्राई करके तैयार करना है इसको। अब यहाँ पे सेम कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे, एक चम्मच के लगभग। और इस सब्जी को छौंक लगाने के लिए मैंने यहाँ पे पंचफोरन का इस्तेमाल किया है। इसमें ज़ीरा, मेथी, काला ज़ीरा, अजवाइन और सौंफ रहता है। तो तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे इसको और इसमें एक तेज़पत्ता और एक चौथाई चम्मच हींग भी डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पे हल्का सा भून लेने के बाद इसमें आलू डाल देंगे और फ्लेम को हाई कर देंगे। हाई करने के बाद इसे इस तरह से चलाते हुए भून लेना है। इसके बाद इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि ये अच्छी तरीके से सॉफ्ट भी हो जाए और इसमें अच्छा सा कलर भी आ जाए। इसके लिए मैंने इसे ढक दिया है दो मिनट के लिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं डेढ़ से दो मिनट के बाद इसमें अच्छा सा कलर भी आ चुका है और ये थोड़े से सॉफ्ट भी हो चुके हैं। तो बस ऐसा ही हल्का सा कलर इसमें लाना है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये थोड़े से सॉफ्ट भी हो चुके हैं।
अब बस इसी वक्त इसमें हम डाल देंगे ये पेस्ट जो हमने तैयार करके रखा हुआ था। इस पेस्ट को मिलाने के बाद इसमें कुछ सूखे मसाले भी हम डालेंगे। हाफ़ टी स्पून इसमें हल्दी डाल देंगे, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर और वन टीस्पून इसमें सब्जी मसाला डालेंगे। और सब्जी में एक अच्छा सा कलर लाने के लिए इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च हाफ़ टी स्पून जितना। अब इन सारी चीज़ों को हाई फ्लेम पे अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसमें मिला देंगे हरा मटर। मटर को डालते ही फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है। अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। याद रखिएगा पहले भी हम दो जगह पे नमक डाल चुके हैं, तो यहाँ पे हम नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। अब ये सारी चीज़ें मसाला मटर अच्छी तरह से पक के आपस में घुल मिल जाए तो इसे ढक देंगे सात से आठ मिनट के लिए। और यहाँ पे आप देख ही रहे होंगे कि सारी चीज़ें लो फ्लेम पे बहुत ही अच्छी तरीके से पक रही हैं। तो यहाँ पे सात से आठ मिनट के बाद ढक्कन को हटा देते हैं और ये मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है। और जो ये मटर है ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है और मसालों में से तेल भी जो है बिल्कुल अलग हो चुका है। और ये बहुत आसान तरीका है, सारी चीज़ों को अलग-अलग ना पकाकर एक साथ ही लो फ्लेम पे पका लिया जाए और लो फ्लेम पे बनी हुई सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी भी लगती है। तो अब हम इसमें मिला देते हैं फ्राई की हुई Broccoli को। अब इन सारी चीज़ों को आपस में अच्छी तरीके से मिला लेने के बाद इसमें डालेंगे पानी। तो ये मैं थिक ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना रही हूँ, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गर्म पानी डाला है, लगभग एक कप जितना। अगर आप ग्रेवी पतली रखना चाहते हैं तो थोड़ा सा और पानी मिला देंगे। और इस सब्ज़ी के स्वाद को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए मैंने इसमें डाला है गरम मसाला। अब इसे ढक देंगे ताकि इसमें एक बॉयल आ जाए। बस एक बॉयल आ जाएगा तो हमारी सब्ज़ी जो है बिल्कुल रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे सारी चीज़ें पकी हुई हैं, पानी भी गर्म है, तो इसको बॉयल आने में सिर्फ एक मिनट लगा और एक मिनट के बाद ये ढक्कन हटाते हैं, सब्ज़ी हमारी रेडी हो चुकी है। इसमें डाल देंगे हरा धनिया, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है सब्ज़ी की। और इस सब्ज़ी को डिश आउट करने से पहले इस तेज़ पत्ते को निकाल देते हैं। तो ये हमारी मसालेदार Broccoli ki sabji जो है बिल्कुल रेडी हो चुकी है। इसे पूरी, चपाती, राइस किसी के साथ भी सर्व कीजिए, बहुत ही डिलीशियस लगती है ये खाने में। और जिस आसान तरीके से मैंने इसे बताया है आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और रेसिपी अगर पसंद आई है तो video को ज़रूर लाइक कीजिएगा और न्यू है मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट video में एक नई रेसिपी के साथ। Till then bye to everybody.